अभी जो भजट इनूने दिया इसमें सबसे बड़ी चीज इनूने कहा कि एक bullet train चालू करेंगे bullet train जैसे जपान में, योउर्प में इन बड़े-बड़े देशों में होती है bullet train चालू करेंगे मुंबई से एहमधाबाद तक की ये गाडी होगी मुंबई से एहमदाबाद तक की दूरी यह बता रहे हैं दो घंटे में पूरी करेगी और इसकी टोटल लागत साथ हजार करोड रुपए आएगी साथ हजार करोड रुपए इसकी लागत आएगी दोस्तों मैं थोड़ी सी गुना भाग करके देखी है कि इसमें एक आदमी को किराया कितना देना पड़ेगा और मेरी जो गुना भाग दिखाती है कि इस ट्रेन में मुंबई से एहमदाबाद तक यात्रा करने के लिए एक तरफ का एक आदमी का 75,000 रुपए का किराया होगा एक आदमी का एक तरफ का मुंबई से एहम्दाबाद तक का 75,000 रुपे ट्रेन का किराया होगा बताओ अगर आप मुंबई से हवाईजाज लो तो मुंबई से एहम्दाबाद दो घंटे में पहुंच जाते हैं और 4,000 रुपे की टिकट है हुआईजाज से चार अजार रुपे की टिकट है ट्रेन से 75,000 रुपे का खिरायआ होगा तो कौन जाएगा जी इस ट्रेन के अंदर अव हमीर आदमी भी नहीं जाएगा एक बार तो शाय चले जाए कुछ हमीर आदमी देखने के लिए ट्रेन लगती कैसी है जित उसके बाद कौन जाएगा किसके लिए बना रहे हैं ये ट्रेन नरेंदर बोधी जी किस देश की बात कर रहे हैं उनको पता हो न जी यह भारत है यहां पर आदी से जाता जंता गरीब है यहां पर मजदूर किसान अपने गाउं से निकल के शहर की तरफ आते हैं नौकरी ढूंडने के लिए यह बुलेट ट्रेन किसके लिए बना रहे हैं